Hello friends, class tenth IT में आज हम लोग बात करने वाले हैं अपनी Digital Documentation के एक और टॉपिक को लेकर के। दोस्तों आज मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि Table of Content आखिर क्या होता है। इसको हम लोग शॉर्ट में दोस्तों TOC भी कहते हैं। TOC यानी कि Table of Content बेसिकली दोस्तों आपके पास एक इंडेक्स पेज होता है। आप अगर कोई भी बुक देखते हैं, चाहे वो हिंदी, इंग्लिश, मैथ, साइंस, कोई भी अगर एक बुक होती है, तो उसमें हम लोग देखते हैं दोस्तों के स्टार्टिंग के कुछ पेजेस को छोड़ने के बाद हमारे पास उस बुक का एक इंडेक्स पेज होता है। जनरली हम लोग कहते हैं वैसे तो स्टार्टिंग में ही होता है, लेकिन आगे की जो आपके पास पेज होते हैं उसमें आपके पास टाइटल या फिर अपने पास दूसरी कुछ और इन्फॉर्मेशन भी होती है। तो दो तीन पेजेस छोड़ने के बाद अपने पास एक इंडेक्स पेज होता है। उस इंडेक्स पेज के अंदर हम लोग ये देख पाते हैं कि हमारा जो पर्टिकुलर टॉपिक है, पर्टिकुलर चैप्टर है, वो कौन से पेज के ऊपर है। तो उसके अकॉर्डिंग फिर हम अपने बुक को खोल करके देख सकते हैं, उस पर्टिकुलर पेज पर हम डायरेक्ट जा सकते हैं अगर हमें टॉपिक पता है तो। सिमिलरली दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पर अपने राइटर में या वर्ड में अगर हम लोग अपना एक डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हैं और हम ये चाहते हैं कि उस पर्टिकुलर चैप्टर पर हम डायरेक्ट पहुँच जाए, तो हम हमारे डॉक्यूमेंट में जहाँ भी हमें चाहिए वहाँ हम लोग अपने अपने डॉक्यूमेंट के अकॉर्डिंग एक इंडेक्स पेज बना देते हैं। और उस इंडेक्स पेज में हम किसी भी टॉपिक पे जब क्लिक करते हैं कंट्रोल के साथ, तो दोस्तों हम सीधे ही उस पर्टिकुलर पेज या उस पर्टिकुलर टॉपिक पे मूव कर सकते हैं। तो यही अपना टॉपिक है Table of Content. इसमें मैं आपको पहले बताने वाला हूँ दोस्तों एक तो इंट्रोडक्शन, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे कैसे हम लोग अपना Table of Content यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं, हायरार्की क्या होती है हेडिंग्स की, वो हम लोग देखने वाले हैं। साथ में दोस्तों मैं बताने वाला हूँ कि Table of Content को कैसे हम लोग कस्टमाइज करते हैं। उसके बाद हम लोग देखेंगे Applying Character Styles, हम अपने TOC के अंदर जो कैरेक्टर्स है उनकी स्टाइल्स को कैसे मॉडिफाई कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। ऐसे ही दोस्तों हम लोग बात करेंगे Table of Content को जो हमने पहले से बना रखा है उसको कैसे हम लोग यहाँ एडिट कर सकते हैं, कैसे हम उसको अपडेट कर सकते हैं और कैसे हम इसको डिलीट कर सकते हैं। एक एक करके दोस्तों सभी टॉपिक्स को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ इंट्रोडक्शन को लेकर के। तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे दोस्तों, यहाँ मैंने मेंशन कर रखा Table of Contents. तो ये जो Table of Contents है आपके हर बुक में देखा होगा, तो वहां पर या तो इंडेक्स लिखा होगा या कंटेंट्स लिखा होगा या Table of Contents लिखा होगा। और इसी तरीके से यहाँ पर फिर आप देख पा रहे हैं जैसे कि यहाँ अपने पास हो गया एक चैप्टर। ये चैप्टर कहाँ से शुरू हो रहा है, सपोज पेज नंबर फोर से। फिर इसके अंदर एक और टॉपिक आपके पास हो सकता है, इस चैप्टर का ही एक टॉपिक है, वो फिर आपको पेज नंबर फोर पे दिख रहा है। ऐसे इसके सब टॉपिक आपके पास इस चैप्टर के हो सकते हैं। फिर आपके पास एक और टॉपिक हो सकता है, ये आपके पास होगा पेज नंबर फाइव पे, फाइव पे, सिक्स पे, सेवन पे। तो इस तरीके से हम लोग भी अपना यहाँ पर एक Table of Content क्रिएट करके अभी देखेंगे। होता क्या है दोस्तों, तो हम लोग कह सकते हैं Table of Contents यानी कि TOC जो है in LibreOffice is a structured list. Basically क्या आपके पास एक इंडेक्स पेज है, एक आपके पास यहाँ एक स्ट्रक्चर्ड लिस्ट है।
of the headings in your document. तो हम लोग जब अपना डॉक्यूमेंट बनाते हैं दोस्तों तो अपने Headings के अकॉर्डिंग यहाँ पर हम वो डिस्प्ले करते हैं। तो यहाँ पर जो भी डिस्प्ले हो रहा है वो हमारे डॉक्यूमेंट्स में जो Headings होती है, हेडिंग 1, हेडिंग 2, हेडिंग 3, उसके हिसाब से फिर यहाँ पर वो क्रिएट होता है, ठीक है। इसी तरीके से हम लोग बोल सकते हैं यहाँ पर कि जो आपके पास ये Headings है in your document, allowing reader to easily navigate to different sections. आप यहाँ से डायरेक्ट किसी भी पर्टिकुलर पेज के ऊपर अगर मूव होना चाहते हैं किसी भी सेक्शन पे तो आप डायरेक्ट हो सकते हैं। Whenever you make changes, जब भी आप अपने इस डॉक्यूमेंट के अंदर कोई भी चेंजेस करते हैं in the heading of a document, they appear automatically in the table of content when it is next updated. जब भी आपने डॉक्यूमेंट्स में कोई चेंजेस कर रखे हैं, लास्ट में दोस्तों जब आप इसको अपडेट करते हैं अपने इस पर्टिकुलर Table of Content को, तो ऑटोमेटिकली ये पूरा का पूरा आपका अपडेट हो जाता है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं दोस्तों तो अपने पास आते हैं कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स। क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है वो हम लोग देख लेते हैं TOC के। तो पहला तो है कि it should be easy to read and simple to use, ठीक है, यानी कि जो हमारा Table of Content है वो बहुत ईजी होना चाहिए, आसानी से हम उसको यूज कर पाए। उसके अलावा it should be organised and formatted properly. तो हमारा ये जो TOC है, Table of Content है, वो एक उसका जो फॉर्मेट है वो एकदम अच्छे तरीके से होना चाहिए, अच्छे से ऑर्गेनाइज होना चाहिए। फिर हम कह सकते हैं it must be accurate and easily accessible. तो हम उसको बहुत आसानी से यूज़ कर सकें, बहुत ईजीली या एक्यूरेट तरीके से आप उसको एक्सेस कर सकें। फिर it should be given after the title and copyright page. तो हम इसको कॉपीराइट पेज के जस्ट बाद या हम कह सकते हैं टाइटल पेज के बाद इसको क्रिएट कर सकते हैं। इसी तरीके से दोस्तों नेक्स्ट अपने पास हमारा जो टॉपिक है वो है creating a table of content. हम कैसे अपना Table of Content यहाँ क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो हम लोग क्या कर देंगे दोस्तों, अपना एक डॉक्यूमेंट बना देंगे और डॉक्यूमेंट बना देने के बाद अगर हमको लगता है कि हमारा एक चैप्टर का नाम हमें मेंशन करना है तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर उसके लिए हेडिंग 1 यूज करेंगे। अब उस चैप्टर के अंदर अगर हमारा एक मेन टॉपिक है तो हम लोग यहाँ यूज कर लेंगे हेडिंग नंबर 2। अगर उसके अंदर फिर एक और सब टॉपिक है तो हम लोग यूज कर लेंगे यहाँ पर हेडिंग 3। अगर उसके अंदर एक और टॉपिक है तो दोस्तों हम लोग यूज कर लेंगे हेडिंग 4। सपोज उसके अंदर भी होता तो 5। जनरली हम लोग 1, 2 या 3 हेडिंग को यूज करते हैं। अगर आप चाहें तो टॉपिक, उसके मतलब मेन टॉपिक, फिर उसके बाद सब टॉपिक, उसका भी टॉपिक, उसका भी सब टॉपिक, अगर आप चाहें तो यहाँ हेडिंग 1, 2, 3, 4, 5 जो भी आप चाहे वो आप यहाँ यूज कर सकते हैं। ये जो आपके पास Headings है वो दो जगह से आप अप्लाई करवा सकेंगे। एक तो दोस्तों करवा सकते हैं आप स्टाइल से, ठीक है, और दूसरा आपके पास यहाँ पर है कि जो हमारा फॉर्मेटिंग बार अपने पास होता है उसमें भी आप चाहे तो यहाँ से भी इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ हमारे पास यही है कि कैसे हम लोग इसको क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर कि अप्लाइंग हेडिंग स्टाइल, ठीक है। तो कैसे करेंगे, first ensure your document is using heading style, highlight a heading. जो भी आपका पर्टिकुलर टॉपिक जिसको आप यहाँ पर मेन TOC के अंदर डालने वाले हैं उसको आपको पहले हाईलाइट करना पड़ेगा। उसके लिए आप क्या करेंगे, स्टाइल में जाएंगे जो कि साइड बार में आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। इसके लिए आप F11 भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप चाहे तो व्यू में जाकर के भी स्टाइल बटन पे क्लिक कर सकते हैं and apply a style like heading one, heading two, heading three, जो भी आपको चाहिए आप चूज कर सकते हैं। तो मैं भी इसको एक बार करके दिखा देता हूँ दोस्तों। इसके लिए हम लोग प्रैक्टिकली अगर देखें तो मैं यहाँ जाकर के स्टार्ट कर लेता हूँ अपना राइटर। अब राइटर में अगर हम देखें तो हमारे पास एक तो जैसे मैं आपसे कहता था आप यहाँ साइड बार से भी यूज़ कर सकते हैं और दूसरा अपने पास यहाँ से भी दोस्तों हम लोग चाहें तो यूज़ कर सकते हैं हेडिंग्स, ठीक है। तो ये कैसे करते हैं इसको मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ। अब देखिए मैं यहाँ पर जो एग्जाम्पल ले रहा हूँ, ठीक है, यानी कि मैं दो तीन चैप्टर्स अगर यहाँ पर बनाना चाहता हूँ तो फर्स्ट जो चैप्टर है दोस्तों वो है मेरे पास यहाँ पर कम्युनिकेशन, ठीक है। अगर मैं यहाँ देखता हूँ कम्युनिकेशन के अंदर, ठीक है, तो कम्युनिकेशन के साथ साथ मैं लिखता हूँ कम्युनिकेशन के टाइप्स, ठीक है। तो मैं लिख देता हूँ सपोज कि टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन, ये है सपोज मेरा चैप्टर का नाम, ठीक है। मैं चाहता हूँ आगे जाकर के लिख दूँ चैप्टर वन। अब ये जो चैप्टर वन है इसके अंदर अपने पास कुछ और टॉपिक आएंगे, लेकिन मैं अभी देख लेता हूँ डायरेक्ट जाकर के चैप्टर टू। इसमें लिख देता हूँ मैं यहाँ पर कम्युनिकेशन साइकिल, ठीक है, इस तरीके से कम्युनिकेशन साइकिल है। मैं यहाँ पर चैप्टर नंबर थ्री डालना चाह रहा हूँ, सपोज के लिख देता हूँ यहाँ इफेक्टिव कम्युनिकेशन। इस तरीके से मैं यहाँ पर इस तरीके से कुछ चैप्टर्स के नाम दे देता हूँ। तो ये दोस्तों मेरे पास क्या है, चैप्टर के नाम है, इसलिए मैं इसको यहाँ से इन तीनों को ही सेलेक्ट करके कर देता हूँ यहाँ पर हेडिंग वन। हेडिंग वन किसके लिए होता है, हमेशा चैप्टर के लिए। अगर आप चाहें तो इसके अंदर सब टॉपिक भी डाल सकते हैं, मैं हालांकि इसमें और कंटेंट अभी ऐड करने वाला हूँ। तो इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन लिख देते हैं। एक अपने पास होता है दोस्तों, उसको हम लोग कह सकते हैं वर्बल कम्युनिकेशन, ठीक है, वर्बल कम्युनिकेशन मैं लिख देता हूँ, ठीक है, ये अपने पास है वर्बल कम्युनिकेशन। इसी तरीके से मैं एक और कम्युनिकेशन लेता हूँ यहाँ पर, वो अपने पास हो जाएगा सपोज नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, ठीक है। इसको मैं कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, जाके लिख देता हूँ नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। और तीसरा अपने पास है वो है विजुअल कम्युनिकेशन, ठीक है। इस तरीके से मैंने यहाँ पर टॉपिक ले लिया है। अब देखिए वर्बल जो कम्युनिकेशन है वो फिर से अपने पास दो टाइप के हैं, तो मैं लिख देता हूँ सपोज कि ओरल कम्युनिकेशन, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। तो मैं इसको फिर से वापस से कॉपी पेस्ट ही कर लेता हूँ, ये कम्युनिकेशन जो वर्ड है बार बार मुझे यूज़ करना पड़ेगा, तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर ओरल कम्युनिकेशन और दूसरा अपने पास है यहाँ पर रिटन कम्युनिकेशन। तो देखिए मैंने आपसे कहा था कि ये जो आपके पास अभी तक सारे टॉपिक्स है, ठीक है, इसको मैंने यहाँ से क्या लिया था, हेडिंग वन, ये सब चैप्टर के नाम हो गए मान के चलता हूँ। लेकिन ये वाली जो हेडिंग है, ठीक है, ये अपने पास यहाँ पर क्या हो जाएगी, हेडिंग टू, क्योंकि ये क्या है अपने पास एक मेन टॉपिक है।
और उसके अंदर अपने पास ये जो टॉपिक्स है ये अपने पास क्या होते हैं यहाँ से हेडिंग थ्री। इसी तरीके से ये आपके पास दोनों जो हैं ये फिर से आपके पास हो जाएंगे यहाँ से हेडिंग टू, क्योंकि ये चैप्टर के नाम नहीं है, मेन टॉपिक है आपके पास। फिर ये आपके पास यहाँ से हेडिंग वन है और इसी तरीके से आपके पास ये भी हेडिंग वन ही है, मतलब ये चैप्टर के नाम है। इसी तरीके से अभी हम इसके अंदर कुछ कॉपी पेस्ट कर देंगे कंटेंट। खैर सबसे इंपॉर्टेंट यही पार्ट आता है। अगर हम चाहते हैं कम्युनिकेशन साइकिल को मेंशन करना तो मैं इसके अंदर जाके लिख देता हूँ, जैसे कि सेंडर है या रिसीवर है, ठीक है, तो मैं ऐसे लिख देता हूँ रिसीवर, ठीक है। ऐसे ही अगर आप कुछ और भी लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। खैर मैं इतना ही लिख देता हूँ, ठीक है। अभी ये जो अपने टॉपिक्स है दोस्तों ये कम्युनिकेशन साइकिल के अंदर है, इसलिए मैं इसको क्या कर रहा हूँ हेडिंग टू बना देता हूँ। और भी अगर आप चाहें तो कुछ और भी इसके अंदर लिख सकते हैं। खैर मैं दोस्तों इसके लास्ट में आने के बाद यहाँ पर नॉर्मली जाकर के लिख देता हूँ ऐसे ही this is a sample text. ये क्या है कि मैं कंटेंट ऐसे ही कॉपी पेस्ट करने वाला हूँ, ठीक है। इस तरीके से मैं लिख देता हूँ और ऐसे ही पेस्ट कर देता हूँ। ये सपोज मेरा कोई पैराग्राफ है, इस तरीके से मैं इसको यूज कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ से इसको एक बार क्या करता हूँ कट, यानी कि जो मैंने लिखा है, और इसके बाद दोस्तों यहाँ आने के बाद मैं इसको ऐसे ही सिंपल सा पेस्ट कर देता हूँ, जिससे कि मेरा डॉक्यूमेंट थोड़ा बड़ा हुआ दिख जाए, ठीक है। इस तरीके से मैं आपको बस यहाँ ये बताना चाह रहा हूँ कि मेरे ये जो टॉपिक्स है, ठीक है, अलग अलग पेजेस के ऊपर आ रहे हैं। तो मैं ऐसे ही इसको कॉपी पेस्ट करता जा रहा हूँ दोस्तों, ये बताने के लिए कि मेरा डॉक्यूमेंट बहुत बढ़ चुका है, ठीक है। इस तरीके से मैंने यहाँ कुछ लिख दिया। तो कुल मिला के चालीस पचास पेज मेरे पास डॉक्यूमेंट्स के हो चुके हैं। स्टार्टिंग में जाता हूँ दोस्तों कंट्रोल होम को यूज करते हुए, और यहाँ सबसे ऊपर जाकर के अगर मैं मेंशन करना चाहता हूँ अपना Table of Contents तो मैं वो कर सकता हूँ। देखिए मैं फर्स्ट पेज को एम्प्टी छोड़ रहा हूँ, अगर आप देख पा रहे हैं तो मैं फर्स्ट पेज को एम्प्टी छोड़ रहा हूँ, सेकंड पेज से मैंने शुरू किया है, ठीक है। अब फर्स्ट पेज पे मुझे अगर वही सब चीज़ें वापस चाहिए जिसको मैं Table of Contents कह रहा हूँ, तो Table of Contents लेने के लिए आप क्या करते हैं दोस्तों, इंसर्ट में जाते हैं। इंसर्ट में जाने के बाद आप यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है Table of Content and index. इसमें फिर आपके पास कुछ ऑप्शंस आते हैं जिसमें लिखा है Table of Content इंडेक्स और बिब्लियोग्राफी। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। इस डायलॉग बॉक्स में सबसे पहला ऑप्शन आपके पास है टाइप, दूसरा आपके पास है यहाँ पर एंट्रीज, उसके बाद आपके पास है स्टाइल, उसके बाद आपके पास है कॉलम्स और उसके बाद है बैकग्राउंड। मैं एक बार के लिए दोस्तों इसका बैकग्राउंड कलर यहाँ पर थोड़ा सेट कर लेता हूँ। सपोज मैं ये एक बैकग्राउंड कलर चूज करूंगा। इसी तरीके से हम लोग यहाँ पर कॉलम्स में अगर कोई चेंजेस करना चाहते हैं, कई बार आपने देखा होगा कि जो इंडेक्स पेज है वो दो अलग-अलग कॉलम्स में होता है। जैसे अगर आप देख रहे हैं अभी एक कॉलम है, आप यहाँ पर देख, देखेंगे तो आपके पास यहाँ दो कॉलम्स बन जाएगी। जैसे यहाँ एग्जाम्पल आप देख पा रहे हैं, मैं क्या एक ही कॉलम रख रहा हूँ।
इसी तरीके से हमारे पास आता है स्टाइल, यहाँ से हम स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं। मैं आपको अभी आगे दिखाऊंगा फिर से, जैसे हेडिंग वन है, ठीक है, हेडिंग वन में एडिट बटन पे मैं क्लिक कर देता हूँ और सपोज मैं चाहता हूँ कि जो मेरे चैप्टर का नाम है, ठीक है, यानी कि वो हेडिंग वन, उसका कलर ये हो जाए। इसी तरीके से मैं उसका फ़ॉन्ट बदलना चाहता हूँ तो मैं फ़ॉन्ट में यहाँ से लूसीडा ले लेता हूँ। सपोज आप कोई भी फ़ॉन्ट लेना चाहें आप ले सकते हैं, मैं सपोज लूसीडा ले लेता हूँ और फ़ॉन्ट की साइज़ जो अपने पास है अभी यहाँ एटीन है, मैं इसको बढ़ा करके थोड़ा सपोज थर्टी टू कर देता हूँ, ठीक है। ये मेरा चैप्टर का नाम है, मैं इसको सिंपल अभी इतना ही अप्लाई करके एक बार ओके कर देता हूँ, यहाँ से भी ओके कर देता हूँ। आप देखेंगे कि सबसे पहले तो एक तो मेरे पास इंडेक्स पेज आ चुका है, ठीक है, और इसी तरीके से नीचे देखेंगे तो यहाँ अपने पास क्या है, chapter one types of communication ये आ चुका है चैप्टर का नाम। इसके अंदर अगर हम जाकर देखेंगे तो हमारे पास हमारे अलग अलग टाइप के, जैसे थोड़ा मैंने कॉपी पेस्ट ज़्यादा कर रखा था, आप देखेंगे यहाँ अपने पास वर्बल कम्युनिकेशन आ चुका है। खैर ये अलग अलग पेजेस पे है तो आप यहाँ पर जाकर के भी देख सकते हैं। चैप्टर वन है टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन जो पेज नंबर टू पर है, फिर वर्बल कम्युनिकेशन सिक्स पर है, ओरल कम्युनिकेशन अपने पास इलेवन पे है, और ऐसे ही आपके पास जितने भी चैप्टर्स है वो सब आपको यहाँ देखने को मिल रहे हैं। आप इनमें से किसी भी पेज पे जाना चाहते हैं, जैसे पेज नंबर थर्टी फोर पर मेरे पास सेंडर है, तो दोस्तों इसमें मैं जैसे ही कंट्रोल के साथ क्लिक करूंगा आप देखेंगे आप सीधे ही सेंडर पे आ चुके हैं। मैं अगेन दोस्तों यहाँ पर जाकर के ओरल कम्युनिकेशन पे क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे ओरल कम्युनिकेशन पे आ चुके हैं। मैं कंट्रोल के साथ होम यूज करके डॉक्यूमेंट के शुरुआत में आ जाता हूँ, ठीक है। तो ऐसे ही हम लोग यहाँ पर सपोज नॉन वर्बल पे जाना चाहते हैं, कंट्रोल के साथ क्लिक कर देंगे हम लोग इस पे, तो देखेंगे आप नॉन वर्बल कम्युनिकेशन आ चुका है और ये हमारा पेज नंबर है जो कि आपको नीचे यहाँ दिख जाएगा पेज नंबर ट्वेंटी पर हम लोग, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पर Table of Content बना सकते हैं। ये थोड़ा सा आपको दोस्तों समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो यही हम लोग अभी देख रहे थे Applying Heading स्टाइल। हमने यहाँ पर एक तो हेडिंग अप्लाई करवा दी है जो कि हेडिंग वन, हेडिंग टू, हेडिंग थ्री इस तरीके से होती है। इसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ डिस्कस कर रहे थे कि कैसे हम उसको क्रिएट करते हैं। तो क्रिएट करने के लिए क्या था, insert the Table of Content कैसे करेंगे, हम लोग इंसर्ट मेन्यू में गए थे, ठीक है। ये रहा अपने पास इंसर्ट मेन्यू, इसमें एक ऑप्शन था अपने पास, वो है table of content and index, और इसके अंदर अपने पास ये ऑप्शन था, ठीक है, table of content index and bibliography. इस पे जैसे क्लिक करा हमने एक डायलॉग बॉक्स आया था इस तरीके से, जिसमें अलग अलग ऑप्शंस थे, जैसे कि ये रहा टेबल, ये रहा एंट्रीज, ये रहा स्टाइल, कॉलम, बैकग्राउंड, और यहाँ पर दोस्तों मैंने लिखा है Table of Contents. अगर Table of Contents में यहाँ मैं लिखता हूँ इंडेक्स, तो अपने पास इंडेक्स लिखा आएगा शुरुआत में, जैसे कि आपने यहाँ पर देखा था। यहाँ पर अपने पास क्या लिखा है दोस्तों, Table of Contents, क्योंकि वहां हमने Table of Contents लिखा है। अगर यहाँ हम लोग कुछ और लिखेंगे तो इधर भी वो चेंज हो जाएगा। इसी तरीके से हमारा जो टाइप है वो यहाँ पर Table of Contents था, ठीक है। फॉर एंटायर डॉक्यूमेंट, पूरे डॉक्यूमेंट्स के लिए हम लोग यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। मैक्सिमम कितनी लेवल तक हम लोग हेडिंग रख सकते हैं, तो यहाँ अपने पास है टेन। अगर ये आप चाहें तो ज़्यादा कम भी कर सकते हैं, हालांकि इसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मुश्किल से दो या तीन हेडिंग की ज़रूरत अपन को पड़ती है। इसी तरीके से दोस्तों अगर हम देखें तो यहाँ इस बटन पे जाएंगे, ठीक है, कुछ अपनी जो सेटिंग्स है वो चूज करेंगे, फिर हम ओके बटन पे क्लिक कर देते हैं।
इसके बाद क्या होता है दोस्तों, तो यहाँ अपनी हेडिंग्स के अकॉर्डिंग अपने पास अपनी Table of Contents बन जाता है। अब हम लोग बात करते हैं Hierarchy of Headings को लेकर के। तो यहाँ पर मैं आपको जैसे अभी कह भी रहा था कि ये जो आपके पास हेडिंग वन है, ये क्या है आपके पास में, तो इसको हम लोग बोल देते हैं ये अपने पास है चैप्टर का नाम, ठीक है, चैप्टर वन जैसे। उसके बाद आपके पास आता है हेडिंग टू। तो हेडिंग टू आपके पास जैसे वन पॉइंट वन हो गया, जैसे ये आपका हो गया सेक्शन मेन टॉपिक आपका इस चैप्टर में क्या है। इन केस अगर आपको और भी उसके अंदर सब टॉपिक चाहिए, सब डिवीजन चाहिए, तो फिर आप यहाँ पर हेडिंग थ्री चूज कर सकते हैं इसके लिए। इसके अंदर आपको और चाहिए तो आप हेडिंग फोर ले सकते हैं। ऐसे आपके पास हायरार्की होती है हेडिंग वन टू थ्री फोर, जिसको आप यहाँ फॉर्मेट और एडिट भी कर सकते हैं, आगे हम लोग देखेंगे। इसके बाद है Customizing the TOC. इसको अगर आप कस्टमाइज करना चाहते हैं, बाद में अगर आप कभी इसमें कोई चेंजेस करना चाहते हैं, तो आप सिंपल है दोस्तों, इसमें जाकर के क्या करते हैं, राइट क्लिक, जैसे ही राइट क्लिक करेंगे एक डायलॉग बॉक्स आएगा, ठीक है। इसमें आप देख पा रहे होंगे यहाँ क्या लिखा है आपके पास, इंडेक्स, जो आपका इंडेक्स उसको एडिट करना है, तो आप एडिट इंडेक्स जो आपके पास ऑप्शन आता है इसके ऊपर आप क्लिक कर देंगे और फिर modify the title, style, format जो भी आप चाहते हैं। जैसे अभी इसमें क्या Table of Contents लिखा है, ठीक है, तो मैं चाहता हूँ इसमें Table of Contents की जगह क्या लिखा है, केवल कंटेंट्स या इंडेक्स लिखा है। तो मैं एडिट में जाऊंगा और यहाँ पर जो हमने देखा था अभी, ठीक है, स्टाइल स्टार्टिंग के अंदर, ये यहाँ जाकर के मैं लिख देता हूँ एक बार इंडेक्स, ठीक है। आप सिंपल सा ओके करेंगे, आप देखेंगे यहाँ पर वो क्या हो चुका है, इंडेक्स हो चुका है। ऐसे ही आप राइट क्लिक करके एडिट में जाने के बाद और भी अगर इसमें कोई चेंजेस करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ से बदल सकते हैं। जैसे मैं स्टाइल्स में जाकर के अभी चेंज कर रहा था हेडिंग्स, ठीक है। ऐसे ही आपके पास एंट्रीज भी होती है, जैसे आप यहाँ देखेंगे अलग अलग टाइप के हाइपरलिंक, जैसे इसमें आप देख रहे होंगे, तो ऐसे आपके पास अलग अलग टाइप के स्ट्रक्चर है, चैप्टर का नंबर आपको कैसे रखना है, टैब स्टॉप क्या रखना है, हाइपरलिंक के लिए क्या रखना है, ऐसे आपके पास अलग अलग टाइप के यहाँ पर जो है लेवल्स है, स्ट्रक्चर ऑफ फॉर्मेटिंग से यहाँ से अगर आप चाहें तो बदल सकते हैं। और यहाँ साथ साथ में आपके पास Character Styles भी है, जिसको आप चाहें तो अपने हिसाब से अब मॉडिफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो मुझे इसकी रिक्वायरमेंट अभी फिलहाल नहीं है। ये आपको समझ में आ गया होगा कैसे हम यहाँ पर चेंजेस कर सकते हैं। इसी तरीके से नेक्स्ट अगर हम देखें तो अपने पास आता है ये फॉर्मेट ऑप्शंस, मैंने आपको अभी भी जस्ट बता दिए है कि आप यहाँ पर जो है वो एडजस्ट कर सकते हैं इंडेंटेशन, स्पेसिंग, फॉन्ट स्टाइल, ठीक है। ये सब आप यहाँ एंट्रीज के अंदर जाकर के चेंजेस कर सकते हैं। ये जो आप देख रहे थे जैसे चैप्टर नंबर या ऐसे और भी टॉपिक्स आप यहाँ देख सकते हैं, जिससे कि आपको आपका Table of Contents बहुत अच्छे से दिखाई दे। इसके बाद दोस्तों आपके पास है Applying Character Styles. तो मैंने आपसे भी कहा भी था कि एडिट में जाकर के आप चेंजेस कर सकते हैं, जैसे हमने करा भी है, ठीक है। तो यहाँ स्टाइल्स में जाकर के आप यहाँ पर लेवल या साइड में आपके पास जो ऑप्शंस आता है, जैसे कि मैं आपको अभी दिखा भी रहा था, तो आप यहाँ पर वो कलर वगैरह भी चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आने के बाद अपने पास क्या आता है, एक स्टाइल आता है और स्टाइल में सपोज मैं चाह रहा था जैसे अभी रेड कलर है, ठीक है, आप चाहे तो कुछ और भी चूज कर सकते हैं। मैं चाहता हूँ रेड कलर नहीं हो, कुछ और कलर हो जाए, तो फॉन्ट इफेक्ट्स में जाकर के आप यहाँ से कलर को चेंज कर सकते हैं, या फिर आप टेक्स्ट फ्लो बदल सकते हैं, फॉन्ट्स बदल सकते हैं, उसकी पोजीशन बदल सकते हैं, उसका इवन के अलाइनमेंट अगर आप चाहें तो वो भी आप बदल सकते हैं। जैसे मैं सेंटर कर देता हूँ। इंडेंटेशन अगर आप चेंज करना चाह रहे तो जो भी आपको काम करना है दोस्तों आप यहाँ से करके अप्लाई कर दीजिए। आप देखेंगे, मैं एक बार जैसे इसको ओके करता हूँ, आप देखेंगे जो हमने यहाँ पर चेंज किया था अभी, ठीक है, वो यहाँ आपका अप्लाई हो चुका है, पूरे डॉक्यूमेंट्स में हो जाता है एक जैसे ही, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे पास एक ये भी ऑप्शन था, अभी हम लोग देख रहे थे। नेक्स्ट अगर हम देखें तो दोस्तों हमारे पास आता है फिर से वही एडिटिंग वाला, जो मैं आपको भी दिखा भी रहा था कि एडिट कैसे करते हैं। आप राइट क्लिक करके एडिट ऑप्शन को चूज करके आप उसमें एडिट कर सकते हैं अपने डायलॉग बॉक्स में जो भी सेटिंग्स है। इसके बाद दोस्तों आपके पास आता है अपडेट और डिलीट। तो अपडेट जैसा अभी हमने देखा भी था, ठीक है, देखिए इसमें क्या करना है, राइट क्लिक करके अभी अपन क्या देख रहे थे यहाँ एडिट, अब अपन को क्या करना है अपडेट, और उसके बाद अभी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे जो होगा Deleting टेक्स्ट, ठीक है। तो अपडेट का मतलब क्या हो गया कि ये जो डॉक्यूमेंट है आपका, अगर सपोज यहाँ पर इस जगह पर अब मैं कुछ और चेंजेस करता हूँ, जैसे सपोज कि यहाँ मैंने लिखा है, आ, मैं जाकर के लिख देता हूँ ऐसे ही कि सैम्पल टेक्स्ट, ठीक है, और इसको मैं बार बार कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। आप देखेंगे ये सैम्पल टेक्स्ट में जो बार बार लिखता जा रहा हूँ, ठीक है, और इसी पूरे के पूरे कोड को मैं अगर यहाँ से कॉपी करके बार बार पेस्ट करता जा रहा हूँ, ठीक है, इस तरीके से मैं बार बार अगर कॉपी पेस्ट करता जा रहा हूँ, मैं यहाँ पर अगर कोई इमेज इंसर्ट करना चाहता हूँ तो इमेज भी इंसर्ट कर सकता हूँ। उसके लिए मैं इंसर्ट में चला जाता हूँ और यहाँ आपके पास जो इमेज का ऑप्शन आता है, आप यहाँ से कोई भी एक इमेज ले सकते हैं। सपोज कि मैं यहाँ से ये इमेज ले लेता हूँ। आप देखेंगे यहाँ पर दोस्तों आपका जो कोड था, यानी कि जो आपके पेजेस थे वो आप ऊपर हो चुके होंगे, कुछ तो है ना, कुछ तो चेंज हो चुके हैं। तो मैं अगर ऊपर जा करके अभी देखता हूँ यहाँ पर, अभी देखेंगे आपके पास सारे के सारे यहाँ पर इंडेक्सिंग वही है, जैसे टू, सिक्स, इलेवन, सिक्सटीन। लेकिन जैसे ही राइट क्लिक करके मैं यहाँ से इसको क्या करता हूँ, एक बार अपडेट करता हूँ, आप देखेंगे यहाँ सिक्स का सिक्सटीन हो चुका है, ठीक है, यानी सारे चेंजेस हो गए। दस पेज का कंटेंट दोस्तों मैंने यहाँ कॉपी पेस्ट कर दिया, तो आपका कंटेंट जो है वो यहाँ पर कॉपी पेस्ट होता जा रहा है, जिसकी वजह, या फिर कह सकते हैं कंटेंट जो चेंज होता जा रहा है, जिसकी वजह से आपके पेज नंबर भी बदले जा रहे हैं। तो वो कैसे आप इसको वापस सही करते हैं, मैनुअली नहीं करना होता है, सिंपल सा राइट क्लिक करके आप यहाँ अपडेट इंडेक्स पे क्लिक कर देते हैं। और लास्ट अपने पास आएगा दोस्तों वो है डिलीट। जैसे इस बटन पे क्लिक करूंगा आप देखेंगे वो इंडेक्स आपका यहाँ से डिलीट हो चुका होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट अपने पास यहाँ पर ये है डिलीटिंग। डिलीट के लिए क्या करना है आपको, वो भी सेम ही था, आपको क्या करना होता है, राइट क्लिक करना होता है और फिर आपको यहाँ से डिलीट इंडेक्स बटन को क्लिक करना होता है। चूज डिलीट, इस बटन पे आप जैसे क्लिक करेंगे आप देखेंगे this will remove the table of content from your document without affecting the headings, ठीक है। तो ये क्या करेगा, ऑटोमेटिक उसको डिलीट कर देगा, बाकी सब कुछ सेम ही रहेगा, बस ये Table of Contents यानी TOC या इंडेक्स को यहाँ से रिमूव कर देगा।
I hope दोस्तों ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ चुकी होंगी। तो इस तरीके से दोस्तों ऑलमोस्ट हमने इस चैप्टर से रिलेटेड सारी बातें कर ली है। हम मिलते हैं फिर से अपने अगले वीडियो के अंदर, जिसमें मैं आपको एक और नए टॉपिक के साथ कुछ नई बातें बताने वाला हूँ। तो मिलते हैं दोस्तों अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.